चलो जी बेटा, अब नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट कर रहे हैं PARTNERSHIP, ठीक है। मैं कभी भी एनसीईआरटी के सीक्वेंस से स्टार्ट नहीं करता, ठीक है, क्योंकि मुझे समझाना है, इसका पर्पस कुछ भी है मेरे को नहीं पता, ठीक है, मुझे समझाना है, तो आप सब सामने देखेंगे बहुत आराम से, ठीक है। ऑल्दो हो सकता है बहुत सारे बच्चों ने पहले पढ़ी हो, लेकिन मैं बहुत आराम से कह सकता हूं कितनी गलत पढ़ी होगी मैं जानता हूं। ये सबसे लास्ट में टॉपिक आएगा PARTNERSHIP की, और मैं कराऊंगा सबसे पहले। बाबू PARTNERSHIP में ना दो डॉक्यूमेंट बनते हैं, एक का नाम है PARTNERSHIP DEED और एक का नाम है रजिस्ट्रेशन। इनमें से एक डॉक्यूमेंट कंपलसरी है और एक टोटली ऑप्शनल है, आपकी मर्जी है, बनवाना है बनवा लो, नहीं बनवाना ना बनवाओ। बेटा PARTNERSHIP DEED is a compulsory document, इसके बिना PARTNERSHIP बन ही नहीं सकती। PARTNERSHIP DEED क्या है बेटा? A written agreement between partner which specify the terms and condition between partner. एक रिटन एग्रीमेंट है। इंडिया में एग्रीमेंट किसके ऊपर लिखा जाता है? Stamp paper. PARTNERSHIP DEED stamp paper पे लिखी जाती है, मैं खुद बनाता हूं अपने ऑफिस में बैठकर, ठीक है, मैंने अपनी भी खुद ही लिखी थी, ठीक है, साढ़े सात सौ रुपए के स्टैम्प पेपर पे बनती है, ठीक है। PARTNERSHIP DEED क्या होती है? A written agreement between partners which specify the terms and condition. इसमें बेटा PARTNERSHIP से रिलेटेड सारी टर्म्स एंड कंडीशन लिखी होती है, ठीक है, कुछ छह सात पेज की तो रहती रहती है, ठीक है। कुछ जिक्र कर लेते हैं। अच्छा, अब आपके दिमाग में आ रहा होगा क्या क्या टर्म्स एंड कंडीशन रहती होंगी। लो सबसे पहले तो इसी का जिक्र कर लेते हैं। मैं सिर्फ एक आधी बात लिखूंगा, बाकी सब बोलूंगा, ठीक है। सबसे इंपॉर्टेंट बात लिख रहा हूं, PSR, profit sharing ratio, ठीक है। मान लो बेटा तीन पार्टनर हैं ए बी सी, इनके बीच PARTNERSHIP DEED लिखी जा रही है, तो बेटा पीएसआर हमेशा डिफाइन होगी, प्रॉफिट शेयरिंग रेशो डिफाइन होगी। सबसे पहली चीज जो हम स्पेसिफाई करते हैं इसमें, ठीक है, ठीक है। पीएसआर प्रॉफिट शेयरिंग रेशो, तो बेटा लॉसेस कैसे शेयर होंगे, कंफ्यूज मत हो जाना। नाम जरूर प्रॉफिट शेयरिंग रेशो है, अगर लॉसेस भी हुए तो इसी ही रेशो में शेयर होंगे, समझ आए। और रेशो में भी डिपेंडेंट अपॉन द सर्कमस्टांसेस, ठीक है बाबू। जरूरी नहीं है हर केस में वन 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 हो, ये दिमाग से भ्रम निकाल देना, ऐसा कुछ नहीं होता, ठीक है ना। It may be three to one, it may be two to one, it may be two to four, कुछ भी हो सकती है यार, ठीक है ना, ये दिमाग में भ्रम मत लाना कि बिल्कुल बराबर होगी। ठीक है, क्या क्या टर्म्स एंड कंडीशन लिखी होती है? पीएसआर, नेम क्या होगा PARTNERSHIP फर्म का और एड्रेस क्या होगा, और capital contributed by each partner, A कितनी कैपिटल आएगा, बी कितनी लाएगा, सी कितनी लाएगा, मेरे एग्जांपल के हिसाब से। Drawings made by each partner, हर साल कितनी कितनी ड्राइंग्स करेंगे, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल कितना देंगे, interest on drawings, salary and wages क्या रहेंगे एबीसी की, काम भी तो करेंगे ये, ठीक है, कौन सा पर्सन कौन सा डिसीजन मेकिंग करेगा, अगर गलती से कोई डिस्प्यूट हो गया तो वो रिजॉल्व कैसे होगा, हमारी फर्म की ऑडिटिंग कौन करेगा, अगर कोई नया पार्टनर आना चाहे तो उसका एडमिशन कैसे होगा, कोई रिटायर होना चाहे तो क्या होगा, किसी पार्टनर की डेथ होगी तो क्या होगा, फर्म डिसॉल्व करने का प्रोसीजर क्या है। इतना याद कर लोगे बस मैं मानूँगा हाँ आपने धरती पे जन्नत देख ली। दोबारा बोल देता हूं, सुन लो। Name and address of partner, profit sharing ratio, capital contributed by each partner, drawings made by each partner, interest on capital कितना रहेगा, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स कितना रहने वाला है, admission of partner, retirement of partner, death of partner, dissolution of partner, ठीक है ना, वर्किंग कैसे रहेगी इन सबकी, कौन क्या क्या काम संभालेगा, सैलरी एंड वेजेस कैसे कैसे इनकी, अगर कोई लड़ाई झगड़ा हो गया तो रिजॉल्व कैसे होगा, लड़ाई झगड़ा कैसे खत्म करेंगे, ऑडिटिंग कौन करेगा फर्म की, ये सब बात समझ आई बात। इसके बिना PARTNERSHIP फर्म बन सकते हैं? नहीं, it is a compulsory document, ठीक है। रजिस्ट्रेशन इज ऑप्शनल, आपकी मर्जी है बाबू, बनवाना चाहो तो बनवा लेना, रजिस्ट्रेशन कराना चाहो तो करा लेना, नहीं कराना चाहो तो रहन भी दो। लेकिन बेटा अगर रजिस्ट्रेशन नहीं कराओगे तो कुछ कॉन्सिक्वेंसेस हो जाते हैं। रजिस्ट्रेशन कराना चाहो तो करा लो, नहीं कराना चाहो ना कराओ। अगर मान लो नहीं कराया तो बेटा कुछ कॉन्सिक्वेंसेस हैं, तीन कॉन्सिक्वेंसेस हैं, ये याद रखने हैं। मतलब बेटा ए और बी की लड़ाई होगी सी के साथ, ए और बी यानी कि PARTNERSHIP फर्म अब केस करना चाहती है पार्टनर पर, केस नहीं कर पाएगी। सी की लड़ाई होगी PARTNERSHIP फर्म के साथ, a partner wants to file a suit on the PARTNERSHIP firm, वो भी नहीं कर पाएगा। PARTNERSHIP फर्म भी पार्टनर पे केस नहीं कर पाएगी, पार्टनर भी PARTNERSHIP फर्म पे केस नहीं कर पाएगा। बेटा PARTNERSHIP फर्म की लड़ाई होगी किसी आउटसाइडर के साथ, डी के साथ, PARTNERSHIP फर्म आउटसाइडर पे भी केस नहीं कर पाएगी। सुन लो, PARTNERSHIP फर्म पार्टनर पे केस नहीं कर सकती, पार्टनर PARTNERSHIP फर्म पे केस नहीं कर सकता, और PARTNERSHIP फर्म आउटसाइडर पे केस नहीं कर सकती अगर आप रजिस्टर्ड नहीं हो। अब एक काम की बात भी सुन लो, कंफ्यूज कर देता हूं थोड़ा सा। आउटसाइडर ये सब इसलिए बोल रहा है क्योंकि इन्होंने पहले पढ़ लिया। आउटसाइडर बेटा हमेशा ही केस कर सकता है। देखो एक बात सुनो, मान लो लो अजीब सा होता, कहता आउटसाइडर कभी केस नहीं कर सकता अगर आप रजिस्टर्ड ना हो, तो कोई रजिस्टर्ड कराता ही ना। होता क्या, उनसे उधार पे गुड्स खरीदते रहते, जब वो मांगने शुरू करते वैसे है नहीं, जा चला जा कोर्ट, हमारे ऊपर तो केस ही नहीं कर सकता। कोई रजिस्टर्ड ही ना कराता अपने आप को। अगर लॉ ऐसे कह देता कि आउटसाइडर भी केस नहीं कर सकता अगर आप रजिस्टर्ड नहीं हो, बेटा नहीं, आउटसाइडर हमेशा ही केस कर सकता है आपके ऊपर, whether you are registered और नॉट. आउटसाइडर को कोई फर्क नहीं पड़ता आपके रजिस्ट्रेशन नॉन रजिस्ट्रेशन से। फर्क किसको पड़ता है? सिर्फ PARTNERSHIP फर्म को। कॉन्सिक्वेंसेस याद हुए तीनों? जल्दी जल्दी बोलो। PARTNERSHIP फर्म पार्टनर पे केस नहीं कर सकती, पार्टनर PARTNERSHIP फर्म पे केस नहीं कर सकता, और PARTNERSHIP फर्म आउटसाइडर पे केस नहीं कर सकती। आउटसाइडर वो हमेशा ही कर सकता है, उसको वो अनअफेक्टेड है उस चीज से कि आप रजिस्टर्ड हो या नहीं। बात ओके, इतनी बात समझ आई पक्का? अब एक बात और बेटा, PARTNERSHIP फर्म एक एक्ट से गवर्न होती है, और यहीं पर मेरी बात है, पार्लियामेंट कब बनी थी अब वही बताना चाह रहा हूं, ठीक है बेटा। PARTNERSHIP फर्म एक एक्ट से गवर्न है जिसका नाम है PARTNERSHIP, इंडियन PARTNERSHIP एक्ट 1932। सुना क्या कहा मैंने? कान खुले? इंडियन PARTNERSHIP एक्ट 1932। अरे यार मुझे समझ नहीं आ रहा, 26 जनवरी 1950, 1950 को बनी पार्लियामेंट, 92 में लॉ कैसे पास हो गया? जिम्मेदारी तो पार्लियामेंट की है लॉ बनाने की, भला हो अंग्रेज महाराज जी का। समझ गए लॉ कैसे बना? हम सब कॉपी करते हैं उनका, धड़ाधड़ कॉपी करते हैं उनका। पता है आपको इंडिया का हर लॉ वहां से कॉपीड होता है। एंड म्यूटेटिस मुटेंडिस एक वर्ड होता है लैटिन लैंग्वेज का, मुटेटिस मुटेंडिस, कॉपी वहीं से करते हैं, subject to necessary modification, India के हालातों के हिसाब से ढाल देते हैं। यू इवन कांट इमेजिन, जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन आया 26 जनवरी 1950 को, उसी ने कहा था पार्लियामेंट बनाने को, जिसको हम रिपब्लिक डे सेलिब्रेट करते हैं, ठीक है। पता है कॉन्स्टिट्यूशन इंग्लिश में आया था आपको? क्यों आया होगा इंग्लिश में? समझदार हो। और 13 साल लग गए उसको हिंदी में ट्रांसलेट करने को। भारत हमारी हिंदी हमारी मातृभाषा है, इतनी मातृभाषा थी तो 13 साल लग जाएंगे, 2 दिन में हो जानी चाहिए थी, इतनी सी तो बुक थी।
ठीक है ना। इंडियन PARTNERSHIP एक्ट 1932, यानी कि पार्लियामेंट के आने से पहले लॉ, ठीक है। चलो करते हैं बात इसकी। बाबू इंडियन PARTNERSHIP एक्ट 1932 ने PARTNERSHIP को डिफाइन किया है, ठीक है। अब बहुत आराम से समझेंगे, मैं लिखूंगा, मैं लिखूंगा कुछ बातें और बहुत आराम से समझेंगे। कैसे डिफाइन करा ये देखो। चलो जी बेटा, ऐसे डिफाइन किया है और मैं रटवाऊंगा नहीं पक्का एक अक्षर भी, मेरे से एक्सपेक्ट भी मत करना, ठीक है ना। मैं हर चीज समझाने वाला हूं, ठीक है। PARTNERSHIP की डेफिनेशन लिखी हुई है ये, जो इंडियन PARTNERSHIP एक्ट 1932 ने दी। क्या लिया उसने, क्या समझाया PARTNERSHIP क्या चीज है? कहता था relation between person who have agreed to share the profit of the business carried on by all or any one of them acting for all. ये जान के मैंने अलग लिखा है क्योंकि इसका एक दूसरा नाम है, मुझे ये अलग समझाना है, मैं पार्ट और ये पार्ट अलग समझाना है। जब मैं दोनों पार्ट समझा दूंगा फिर मैं कंबाइन कर दूंगा, ठीक है। PARTNERSHIP क्या है? लोगों के बीच की ऐसी रिलेशन जब वो अपना प्रॉफिट बांटने को तैयार हो जाए। यही तो होते हैं PARTNERSHIP, हम प्रॉफिट बांटना पड़ता है अपना। Profit also include loss, confuse मत होना। प्रॉफिट का मतलब यहां पर लॉस से भी है, लॉस भी हो तो वो भी बांटना ही पड़ेगा। The relation between person who have agreed to share the profit of the business. Partners के बीच की, पर्सन्स के बीच की ऐसी रिलेशन जब वो अपना प्रॉफिट बांटने को तैयार हो जाए। प्रॉफिट इटसेल्फ इंक्लूड लॉस, यानी कि लॉस भी बांटना ही पड़ेगा। ये तो मुश्किल थी नहीं समझना, असली कहानी तो ये है, कैरिड ऑन बाय ऑल और any one of them acting for all. इतना बड़ा बोलने से बचने के लिए इसको बोल देना म्यूचुअल एजेंसी, ठीक है ना। मुझे बताया इंडियंस आर वेरी लेजी, हम यही बोलेंगे हमेशा।
Carried on by all और any one of them acting for all. लो आराम से समझते हैं, पहले ये वाली बात समझते हैं। कैरिड ऑन बाय ऑल मतलब सब मिलकर फर्म चला लो। मान लो बेटा ए बी सी ने एक PARTNERSHIP DEED बनाई, ठीक है, PARTNERSHIP DEED बनाना मतलब PARTNERSHIP बनाना, ठीक है। कहता सब मिलकर फर्म चला लो, ए बी सी तीनों मिलकर जजमेंट ले लिया करो, कोई टेंशन नहीं है, ठीक है, ये तो कर ही सकते हैं। Any one of them acting for all, ये क्या मतलब हुआ बेटा? सुनो, हर पार्टनर PARTNERSHIP फर्म का एजेंट भी है और प्रिंसिपल भी है। एजेंट मतलब बोल सकते हो नौकर भी है और मालिक भी है। हर पार्टनर एबीसी तीनों मालिक भी हैं और एबीसी तीनों नौकर भी हैं। एक पार्टनर अपने एक्ट से पूरी फर्म को बाइंड कर सकता है। अगर गलती से भी बेटा एक पार्टनर के भी किसी जगह पे सिग्नेचर है ना, वो पूरी PARTNERSHIP फर्म पे लगता है। देखो क्या लिखा है, any one of them acting for all. Any one, इन तीनों में से कोई भी एक सबके बिहाफ पर एक्ट कर सकता है, ये वही लिखा है। समझ रहे हो इस बात का मतलब? समझाता हूं। एबीसी को एक प्रोजेक्ट साइन करने जाना था, ठीक है, प्रोजेक्ट का एग्रीमेंट था, वो साइन करने जाना था। ए और बी को काम पड़ गया, उन्होंने बोला सी तू चला जा, सी चला गया। सी को अच्छा लगा, सी ने सब प्रोजेक्ट साइन कर दिया। कल को अगर उस प्रोजेक्ट में लॉस हो जाए तो सी के ऊपर लगता है खाली, पूरी फर्म पे। Any one of them acting for all. Here C is the agent of PARTNERSHIP firm and A, A and B are acting just like a principal. यहाँ ए और बी प्रिंसिपल है, वो घर बैठे हैं राजाओं की तरह, और सी जा रहा है उनका नौकर बन के साइन करने। और कभी ऐसा हो सकता है कि ए घर बैठा हो और सी घर बैठा हो और बी साइन करने जाए, तो B is the agent, A and C are the principal. और कभी ए साइन करने जाए तो A is the agent, B and C are the principal. याद आई अब हेडिंग सेंस ऑफ अकम्प्लिशमेंट, क्यों सेटिस्फेक्शन रहता है सोल प्रोप्राइटरशिप में? यार गलती करी है, चल लॉस हुआ है मेरे तो डिसीजन थे, यहाँ तो भाई साहब अपनी गलती भी नहीं है, दूसरों की गलतियां भी भुगतनी पड़ती हैं। Any one of them acting for all. क्या क्लियर हूं मैं इस बात पर अब? ठीक है ना। पेपर में आता है comment upon mutual agency in case of PARTNERSHIP firm, 3 marks. बच्चा कहता है क्या लिखूं, ये तो कभी पढ़ा ही नहीं। भाई यही है ये, कैरिड ऑन बाय ऑल और any one of them acting for all. लो समझा देता हूं दोबारा लिखना कैसे है। क्या लिखोगे सबसे पहले, क्या लिखोगे? हर पार्टनर PARTNERSHIP फर्म का एजेंट भी है और प्रिंसिपल भी है। एक सिंगल पार्टनर अपने एक्ट से पूरी फर्म को बाइंड कर देता है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल अगर ए बी सी और किसी PARTNERSHIP फर्म के पार्टनर है और ऐसे ही सी किसी प्रोजेक्ट पे साइन करने का, तो C is acting as agent और ए और बी प्रिंसिपल है। और सी का साइन करने का मतलब ये नहीं है ये सब सी पर लगेगा, ये पूरी PARTNERSHIP फर्म पे लगेगा। फिर बात ए की करोगे, फिर बी की करोगे, हो गया खत्म।
बीस लाइनें बन जाए, बन जाएंगी इसमें अगर बनाना चाहो तो। तीन नंबर खरे हैं। समझ आई बात? What do you mean by mutual agency? Okay हैं इस पॉइंट ऑफ व्यू पे, आगे बढ़े। समझ आई बात सारी, बिल्कुल क्लियर। चलो तुम कह रहे हो तो क्लियर ही होगा। चलो अब बेटा फीचर स्टार्ट करते हैं, ठीक है। यश समझ आ रहा है भाई? चलो फीचर स्टार्ट करते हैं। पहला फीचर है फॉर्मेशन एंड क्लोजर। हाँ जी बेटा, PARTNERSHIP फर्म का फॉर्मेशन बहुत बहुत आसान। क्या चाहिए? सिर्फ एक डॉक्यूमेंट, एक कंपलसरी डॉक्यूमेंट चाहिए। क्या? PARTNERSHIP DEED. PARTNERSHIP DEED बनाओ, हो गई PARTNERSHIP फर्म स्टार्ट। कुछ करना थोड़ी है। कितनी देर में बन जाती होगी? तीन घंटे में मैं बना दूंगा। कोई भी PARTNERSHIP फर्म का काम आ जाए, तीन घंटे में PARTNERSHIP फर्म शुरू। समझ आई बात? तो फॉर्मेशन बहुत आसान है, तीन घंटे में बिजनेस स्टार्ट हो सकता है, कोई लंबी चौड़ी कहानी नहीं। सोल प्रोप्राइटरशिप में तो एक मिनट में हो सकता है। आज एंटरप्रेन्योर कह दे हाँ मुझे दुकान का शटर खोलना है, बिजनेस करना है, शटर खोलो, हो गया शुरू। वहां तो कोई फॉर्मेलिटी नहीं है। यहाँ इंडियन PARTNERSHIP एक्ट 1932 कहता है एक फॉर्मेलिटी तो पूरी करनी करनी है आपको, जिसका नाम PARTNERSHIP DEED है। क्लियर? ओके है बात। सेकेंड फीचर है लाइबिलिटी। लो आगे बात दोबारा से, और मैंने आपको कहा था, लो मैं ये ना रबी कर देता हूं यार, मेरे को ना इसमें एक एग्जांपल देना है बहुत तगड़ा सा, ठीक है, ताकि आपको लाइबिलिटी और अच्छे से क्लियर करूं यहां पर। चल रहे, चलो जी बेटा, <clears throat> अब बात कर रहे हैं लाइबिलिटी की। फिर वही बात, लाइबिलिटी में क्या डिसाइड करना होता है, वेदर लाइबिलिटी इज लिमिटेड और अनलिमिटेड। लेकिन मैं एक ऐसा पॉइंट टच करूंगा जो टीचर बताते ही नहीं आपको। ये तो बात है ही है PARTNERSHIP फर्म में, लेकिन एक और बात है बेटा, देखो PARTNERSHIP फर्म में लाइबिलिटी या तो लिमिटेड हो सकती है या तो अनलिमिटेड हो सकती है। आपकी नॉलेज के लिए बता देता हूं, यहां पर भी लाइबिलिटी अनलिमिटेड है, यानी कि in case business assets are not sufficient to meet the business liability, your personal assets could also be sold out. ये वर्ड तो बिल्कुल याद रख लो, ठीक है ना। मतलब मैं अगर बोलूं PARTNERSHIP फर्म की बिजनेस एसेट्स हैं पचास लाख रुपए और बिजनेस लाइबिलिटी है अस्सी लाख रुपए, और बाबू मान लो पार्टनर्स की पर्सनल एसेट्स मिलाकर हैं चालीस लाख रुपए, तो बेटा क्या हो सकता है? सबसे पहले बिजनेस एसेट्स बेची जाएंगी इस कर्जे को चुकाने के लिए, अभी भी कर्जा बचेगा तीस लाख रुपए का, ये चालीस लाख से इस तीस लाख को दिया जाएगा। Your personal asset could also be sold out. In case business assets are not sufficient to meet the business liability, your personal asset could also be sold out. इतनी बात ओके, ठीक है। लेकिन बेटा इतनी सी कहानी है नहीं, टीचर तो इतना बोल के बस कर देते हैं, ठीक है। लाइबिलिटी बहुत डेंजरस है PARTNERSHIP फर्म की। एक और बात है इसमें, क्या बात है लिख देता हूं बेटा। लाइबिलिटी के केस में ना partners are jointly as well as severally liable. Jointly and severally, severally को आप बोल सकते हो इंडिविजुअली, सेवरली लायबल। लो इस बात का मतलब समझाता हूं आपको, ठीक है। ये एक अलग एग्जांपल है, ठीक है, अलग एग्जांपल है। मान लो बिजनेस एसेट्स थी पंद्रह लाख रुपए, ठीक है, और बिजनेस लाइबिलिटीज आ गई पच्चीस लाख रुपए, और तीन पार्टनर हैं ए, बी और सी, और ए बी सी की म्यूचुअल रेशो जो डिसाइड हुई थी वही थी टू वन वन। कुछ भी हो सकती है ना पीएसआर, वन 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 होना जरूरी है क्या? नहीं, टू वन वन डिसाइड हुई, ठीक है। ए दो हिस्से लेगा चार में से, बी लेगा एक हिस्सा चार में से, और सी लेगा एक हिस्सा चार में से, ठीक है जी। ये डिसाइड हुआ two ratio one ratio one, A B C की PSR profit sharing ratio decide हुई, ठीक है। बेटा ए के पास पर्सनल एसेट्स हैं छह लाख रुपए, ठीक है, बी के पास है तीन लाख रुपए और सी के पास है एक लाख रुपए, ठीक है। Let suppose मेरा एग्जांपल, यहां पर अब मेरा एग्जांपल शुरू हुआ, ठीक है, काम की बात करेंगे बात, ठीक है। लो अब क्या होगा बेटा, कोर्ट क्या कहेगा, सबसे पहले तो ये बिजनेस एसेट्स बेच दो, बेच दीजिए पंद्रह लाख की, अभी भी कर्जा कितना रह गया दस लाख रुपए का। अब ये कर्जा आपने जो लॉसेस हुए हैं आपको दस लाख रुपए के, आपने किस रेशो में देने हैं, बोलो बोलो किस रेशो में देना है, टू रेशो वन रेशो वन, ठीक है ना, because you are jointly liable, मिलाकर लायबल हो सारे, आप सब मिलाकर लायबल हो ना, लिखा है ना word jointly and severally liable. अभी मेरा इस वर्ड पे कोई एनालिसिस नहीं है, मेरा वर्ड सिर्फ इस वर्ड पे, यू आर ज्वाइंटली लायबल, सब मिलाकर लायबल हो, सबने मिलाकर बिजनेस किया है तो लॉस हुआ है तो सभी शेयर करेंगे। किस रेशो में शेयर करेंगे, अपनी प्रॉफिट शेयरिंग रेशो में शेयर करेंगे, ठीक है। तो आपको क्या करना है बेटा, प-, दस लाख देने हैं, ए कितने देगा पांच लाख, बी कितने देगा यार बोलो फटाफट बोलो, ढाई लाख रुपए, सी ढाई लाख रुपए देगा, पक्का।
6 लाख से 5 लाख दिए जा सकते हैं यार, बोलो। ठीक है, बी से 2.5 लाख, 3 लाख से दे देगा 2.5 लाख। ये अब सुनो काम की बात, कोर्ट कहेगी you are jointly liable, आप मिलाकर तो लायबल हो ही हो, as well as you are severally liable, you are individually liable too, आप इंडिविजुअली भी लायबल हो। कहने का मतलब क्या है, आपने कर्जा कितना देना है अभी मार्केट का, 10 लाख, आपकी पर्सनल एसेट मिलाकर कितनी है, थर्ड पार्टी को आपसे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। आपकी मिलाकर एसेट्स कितनी है, 10 लाख की ना, आप अपनी सारी 10 लाख रुपए की एसेट बेचो, थर्ड पार्टी को फ्री करो, थर्ड पार्टी फ्री। अब सुनो मेरी बात, ए को कायदे से कर्जा देना कितना था, 5 लाख, इसके पास 1 लाख बचता, ठीक है, इसको कर्जा कितना देना था, 2.5 लाख, इसके पास कितना बचता, 50,000 रुपए इसके पास बचता, ठीक है, इसको कर्जा कितना देना था, 1 लाख, 1 लाख इसने अपना दिया, 50,000 इसने दिया अपने हिस्से के, 1 लाख रुपए इसने दिया अपने हिस्से का, ऐसा ही हुआ ना, ठीक है। 10 के 10 लाख की एसेट कोर्ट ने बिकवा दी, थर्ड पार्टी रिमेन अनअफेक्टेड, लेकिन सी के चक्कर में ए और बी को लॉसेस हो गए, मानते हुए कोर्ट क्या कहेगी, अब हमने एसेट्स तो बिकवा दिए हैं, ए और बी सी के ऊपर एक केस डालो, आप डालो 1 लाख रुपए के लिए, ये डालेगा 50,000 रुपए के लिए, जैसे ही बी कमाएगा पहले 1 लाख आपके देगा, फिर 50,000 इनके देगा, लेकिन थर्ड पार्टी अफेक्ट नहीं होगी। सर आप पार्टनर हो, यानी कि म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग ठीक रही है, तो आप आपस में निपटो ना, थर्ड पार्टी को क्यों परेशान करेगी कोर्ट। इसे बोलते हैं ज्वाइंटली एंड सेवरली लायबल। कभी सुना था? पूरी इलेवेंथ होगी, ठीक है। और अगर आपको कभी डाउट हो ना, लायबिलिटी में सेकंड पैराग्राफ लिखा हुआ है एनसीईआरटी में सेम, ठीक है जी, बढ़े आगे, समझ आई बात। थर्ड फीचर क्या है, रिस्क बियरिंग। लो आगे कहानी लो, अब मैं कंपेयर करा रहा हूं बहुत जल्दी जल्दी से, अब थोड़ा स्पीड पकड़ते हैं बाबू। सोल प्रोप्राइटरशिप में हेडिंग थी sole risk bearer and profit recipient, यहां क्या है, रिस्क बियरिंग। बेटा अब मैं आपसे पूछता हूं, यहां रिस्क कैसे बियर होगा, रिस्क मतलब लॉसेस कैसे बियर होंगे? Losses are shared among the number of partner in the profit sharing ratio. बेटा वहां तो अकेले बियर करना है, वहां अकेले ही कमाना है, यहां बेटा लॉसेस शेयर हो जाएंगे, सारे पार्टनर मिलकर शेयर करेंगे in the profit sharing ratio. हो गया रिस्क बियरिंग खत्म।
ठीक है, next one is decision making and control.
Decision making and control.
Sir वहां पर क्या था? सोल प्रोप्राइटरशिप में 100% control lies in the hand of sole proprietor. यहां क्या बोलूंगा? ऐसे नहीं बोलना बेटा, डिसीजन मेकिंग और कंट्रोल सारे पार्टनर्स के हाथ में है। एक पार्टनर कर सकता है अपने एक्ट से सबको बाइंड, लेकिन जनरली एक पार्टनर डिसीजन नहीं लेता। एक्सेप्शनल केसेस में लड़ाई झगड़ा हो जाए तो कर दे तो कर दे। वैसे डिसीजन मेकिंग और कंट्रोल कैसे लिया जाता है? बाय म्यूचुअल कंसेंट। सब एक प्लेटफॉर्म पे बैठते हैं, जब एग्रीमेंट हो जाता है एक जगह पे, तब जो भी ट्रेड करना है आपने किया जाता है। डिसीजन मेकिंग और कंट्रोल किसका? सारे पार्टनर का है, और म्यूचुअल कंसेंट से डिसीजन लेते हैं, म्यूचुअल एग्रीमेंट से, जब सब एग्री होते हैं एक चीज को लेकर। ठीक है, कर तो सकता है ना एक पार्टनर अपने एक्ट से सबको बाइंड, लिखा है ना PARTNERSHIP फर्म की डेफिनेशन में, लेकिन जनरली ऐसा नहीं करते आप। ठीक है, आगे बढ़ना, कॉन्टिन्यूटी। अब ये बड़े काम की बात है, सुनना आपके लिए एक बात बाबू, पार्ट मैं पहले ही बोल रहा हूं, इस कॉन्टिन्यूटी से बाद एक हेडिंग आएगी मेंबर्स की, ठीक है, पहले उसकी बात कर लेता हूं। इधर देखना बेटा, PARTNERSHIP फर्म में मिनिमम नंबर ऑफ मेंबर कितने चाहिए होंगे? कम से कम कितने लोग चाहिए PARTNERSHIP फर्म? एक बंदा नहीं कर सकता PARTNERSHIP फर्म। मैंने अपने राइट हैंड से लेफ्ट हैंड की PARTNERSHIP करा दी, ऐसे ऐसे नहीं हो सकती क्या? नहीं, कम से कम कितने लोग चाहिए? दो लोग चाहिए। और मैक्सिमम कितने हो सकते हैं? पचास। बेटा पर, वो प्राइवेट लिमिटेड है, ठीक है। PARTNERSHIP फर्म में मिनिमम दो मेंबर चाहिए और मैक्सिमम इट में भी फिफ्टी, पचास हो सकते हैं आज की तारीख में, ठीक है। मेरे टाइम पर लॉ दूसरा था, उस टाइम पर बीस हो सकते थे, अब आज की तारीख में पचास हो सकते हैं, ठीक है, मिनिमम टू मैक्सिमम फिफ्टी। अब मैं वापसी आऊंगा कॉन्टिन्यूटी पे, अब समझना जरा, सब सामने देखेंगे मेरी तरफ, ठीक है। अब यहां कंफ्यूजन बहुत ज्यादा है बच्चों को, सुनो मैं बोलता हूं पांच पचास लोगों ने मिलकर एक PARTNERSHIP DEED लिखी, PARTNERSHIP फर्म बन गई, एक इंसान मर गया, कोई फर्क पड़ता है या नहीं? PARTNERSHIP फर्म चलती रहेगी या बंद होगी? बस ये बताओ। चलती रहेगी। आपका पॉइंट ऑफ व्यू मुझे पता है, और बिल्कुल गलत, जीरो दे दूंगा मैं आपको उठाकर, बंद होएगी, हंड्रेड परसेंट बंद होएगी। अब आपके दिमाग, यही तो भ्रम दूर करने हैं, इसलिए बैठो आप यहां पर। आपके दिमाग में पचास लोग हैं, एक बंदा मर भी गया तो क्या फर्क पड़ गया, सारा ही फर्क पड़ गया बेटा। सुनो, पचास लोगों के बीच एक PARTNERSHIP फर्म लिखी गई, पचास लोगों की प्रॉफिट शेयरिंग रेशो लिखी गई, लिखी गई, एक पर्सन मर गया, ठीक है, अगले साल हुआ प्रॉफिट, प्रॉफिट में ज्यादा दिक्कत नहीं आएगी, सब मिल बांट के खा जाएंगे, मुझे पक्का पता है, ठीक है, लॉस हो गए, और जो पार्टनर मर गया था ना, उसके हिस्से का रेशो थी वन बाय फिफ्टी समझ लो, और पचास करोड़ के लॉस हो गए। अब एक करोड़ रुपए लाने हैं, अब कहां से आएंगे?
उनचास के उनचास बोलेंगे मैं नहीं दूँगा, ऊपर से बुलाओ बंदे को, मैं नहीं दूँगा, पक्की बात, पक्की बात। सर इसलिए बता रहा हूँ, एक पार्टनर की डेथ हो जाने से business comes to an end, remaining partner may continue the existing business by forming a new PARTNERSHIP DEED. और नई PARTNERSHIP DEED बनी है, इसका मतलब क्या है? नई PARTNERSHIP फर्म बनी है। सर एक पर्सन के मर गया तो वो PARTNERSHIP फर्म खत्म ही होगी। आप उनचास लोग कंटिन्यू तो कर सकते हो सेम बिजनेस को by forming a new PARTNERSHIP DEED. नई PARTNERSHIP DEED लिखो, उनचास लोगों के नाम से एग्रीमेंट बनाओ, वहाँ सब क्लैरिटी रहेगी फिर। समझ आई बात? तो एक पार्टनर की डेथ से, इंसॉल्वेंसी से, इंप्रिजनमेंट से, फिजिकल एलिमेंट से, मेंटल एलिमेंट से business may comes to an end, business खत्म हो सकता है। समझ आई बात? अब गलत शलत नहीं पढ़ना बिल्कुल भी। चलो आगे बढ़ना, नेक्स्ट हेडिंग क्या है?
Mutual agency.
म्यूचुअल एजेंसी पढ़ा दिया, ये लिखा, अरे यार रब कर दिया मैंने, समझाया तो दिया, कैरिड ऑन बाय ऑल और any one of them acting for all, उसका दूसरा नाम म्यूचुअल एजेंसी है। आगे बढ़ो, merit start,
Merits.
minimum 2 member, maximum 50। हाँ जी, गुड मॉर्निंग। हाँ जी, मेरिट्स
Ease of formation.
है, अभी क्या बोला मैंने? गुड मॉर्निंग, उठ जा, कोई दिक्कत नहीं है। मंगल ग्रह पे गया था क्या? पानी है कि नहीं है मंगल ग्रह पे, बता तो दे। हाँ, सपने में मंगल ग्रह पे पहुँच जाते हैं ये, हैं?
Ease of formation and closure.
Ease of formation and closure पहली मेरिट, ठीक है। सेम फीचर था बेटा, फॉर्मेशन एंड क्लोजर। PARTNERSHIP का फॉर्मेशन आसान है कि नहीं? आसान है। एक लीगल फॉर्मेलिटी है जिसका नाम है, बोलो, PARTNERSHIP DEED। एक लीगल फॉर्मेलिटी पूरी कर ली तो हो गया फॉर्मेशन। क्लोजर भी उतना ही आसान है, क्लोजर भी उतना ही आसान है। 2 मिनट के बाद टच करता हूँ पॉइंट ऑफ व्यू को, लेकिन बता देता हूँ चलो आपको हल्की सी बात। बेटा जनरली जो PARTNERSHIP बनती है PARTNERSHIP एट विल होती है। एट विल मतलब मर्जी तक चलेगी PARTNERSHIP फर्म, जब मर्जी होगी, ठीक है। मान लो ए बी सी ओ की तीनों की PARTNERSHIP फर्म थी, चल रही थी, कंटिन्यू हो रही थी और PARTNERSHIP एट विल थी। सी खत्म करना चाहता है PARTNERSHIP या खुद डिसकंटिन्यू करना चाहता है, तो उसने क्या करेगा, एक नोटिस, नोटिस देगा बी को और ए को कि मैं एग्जिट करना चाहता हूं, तो एग्जिट कर सकता है। ऐसे ही बी कभी एग्जिट करना चाहता है तो वो भी कर सकता है। PARTNERSHIP फर्म को खत्म करना भी उतना ही आसान है। ईज है फॉर्मेशन में और ईजी है क्लोजर में, कोई मुश्किल काम नहीं है, ठीक है। Next one is balance decision making.
Balance decision making.
अब ये बड़े काम की बात है बेटा, बैलेंस डिसीजन मेकिंग मतलब बाबू देखो, वहाँ पर जब डिसीजन मेकिंग थी ना सोल प्रोप्राइटरशिप में, वहाँ पर इसका नाम लिखते थे क्विक डिसीजन मेकिंग, याद है? एक सिंगल पर्सन, सारा कंट्रोल उसका, बहुत जल्दी मार्केट अपॉर्चुनिटी पकड़ लेगा। यहाँ पर ऐसा नहीं है, यहाँ decision making is balanced. Balance मतलब क्या है? हर पार्टनर अपने एरिया ऑफ एक्सपर्टीज से काम करता है।
मान लो ए बी सी डी ने PARTNERSHIP फर्म बनाई, ठीक है, डी बोलता है यार मैं Accounts बहुत अच्छे बनाता हूं, भाई तू वही बना ले। सी ने बोला यार मेरी मार्केटिंग और एडवर्टाइजिंग मेरे जिम्मे सौंप दो, चल तू वही कर ले। बी बोलता है परचेज और प्रोडक्शन मेरा बहुत अच्छा है तो वो कर ले। ए ने कहा मैं सेल्स बहुत अच्छी करता हूं तो वो कर ले। बेटा हर पार्टनर अपने एरिया ऑफ एक्सपर्टीज से जजमेंट लेगा तो क्या होगा, डिसीजन मेकिंग बहुत बढ़िया रहेगी। इसे बोलता है बैलेंस डिसीजन मेकिंग। मैं अपने ऑफिस की बात करूं, मेरे ऑफिस में कोई क्लाइंट आ जाए इनकम टैक्स का, कोई एंटरटेन ही नहीं करता, खाली मैं करता हूं, क्योंकि मैं मानता हूं वो मेरा एरिया ऑफ एक्सपर्टीज है। और कोई जीएसटी का आ जाए तो मेरे पार्टनर साहब करते हैं, शुभम पोपली जी, वो कहता है वो मेरे को आता है। तो ये होता है बेटा balance decision making. Business studies की कोई ट्यूशन आ जाए तो मैं ही देखूंगा, इको की आती थी तो वही देखता था। एरिया ऑफ एक्सपर्टीज से डिसीजन लेना, बैलेंस डिसीजन मेकिंग। ओके जी, next one is more funds.
More funds.
अब यहां पर मैं आधे से ज्यादा को कंफ्यूज कर सकता हूं, ठीक है, और टीचर समझा भी देते हैं, आप मेरे को समझ नहीं आता, प्रॉब्लम भी नहीं पूछते उनसे, समझना जरा। बेटा मेरिट्स में लिखा है मोर फंड, लिमिटेशन एक बार घुमाकर देख लो, वहां पर एक लिमिटेशन लिखी है, लिमिटेड रिसोर्सेस लिखी है, लो अब समझो। एडवांटेज में कह रहा है पैसे बहुत है, पैसे ही बहुत है। डिसएडवांटेज कह रहा है पैसे बहुत कम है। क्या कहना चाह रहा है भाई, क्लियर कट बोल दे। कॉन्ट्राडिक्टरी स्टेटमेंट है क्या ये? नहीं, इट्स नॉट कॉन्ट्राडिक्टरी, समझना बेटा। जब एडवांटेज में कहता है पैसे बहुत हैं तो ये कंपेयर करता है सोल प्रोप्राइटर से। कहता है PARTNERSHIP फर्म के पास सोल प्रोप्राइटर के कंपैरिजन में बहुत पैसे हैं। पचास लोग जो पैसा ला सकते हैं और जो एक इंसान पैसा ला सकता है, कभी बराबर हो सकता है क्या? पचास लोग हैं, ज्यादा ही पैसा ला सकते होंगे एक से। मोर फंड्स, जब बोलेगा लिमिटेशन में लिमिटेड रिसोर्सेस तो PARTNERSHIP फर्म को कंपेयर करेंगे कंपनी से। पचास लोग जो पैसा ला सकते हैं और जो अनलिमिटेड लोग पैसा ला सकते हैं बराबर। कंपनी के पास रिसोर्सेज की कोई कमी नहीं है। क्लियर हो ना? मैं मोर फंड में कंपेयर किससे करा PARTNERSHIP फर्म को? सोल प्रोप्राइटर से। और लिमिटेशन में, लिमिटेड रिसोर्सेज में किससे कंपेयर करा? विद कंपनी। ठीक है जी, okay fit. Next one is sharing of risk, वही है रिस्क बियरिंग।
Sharing of
बेटा risk is shared among the number of partner in the profit sharing ratio, ठीक है ना। नेक्स्ट हेडिंग इज सीक्रेसी। बेटा सोल प्रोप्राइटर में भी हेडिंग आई थी कॉन्फिडेंशियलिटी ऑफ इंफॉर्मेशन। लो अब दोबारा समझ लो, यहां पर भी सीक्रेसी रहती है, कॉन्फिडेंशियलिटी रहती है। क्यों बेटा? PARTNERSHIP फर्म भी अपने Accounts कहीं पब्लिश नहीं करती। PARTNERSHIP फर्म पे कानून जरूर लगता है इंडियन PARTNERSHIP एक्ट 1932, पर वो कंपलसरी नहीं करता इनके लिए बात। इनको भी Accounts पब्लिश करने कहीं जरूरी नहीं है। Accounts बनाओ पर दिखाओ किसी को ना, कोई रोक नहीं सकता आपको।
कोई मजबूर नहीं कर सकता आपको Accounts दिखाने के लिए, आपको किसी न्यूज़पेपर में नहीं छपवाने, किसी वेबसाइट पे पब्लिश करना आपके लिए कोई लीगल रिक्वायरमेंट नहीं है। <clears throat> इसलिए बेटा आपके दोनों ट्रेड सीक्रेट सीक्रेट ही बने रहेंगे। ना किसी को यह पता लगेगा कि आपका सप्लायर कौन है, ना किसी को यह पता लगेगा कि आपका कस्टमर कौन है। Next one is limitation start हो गई। फर्स्ट लिमिटेशन क्या है? अनलिमिटेड लायबिलिटी। क्लियर है? क्या होती है unlimited liability? In case business assets are not sufficient to meet the business liability, your personal assets could also be sold out. और PARTNERSHIP में आपकी लायबिलिटी अनलिमिटेड होने के साथ साथ partners are jointly and severally, severally मतलब इंडिविजुअली लायबल टू। ओके बात। नेक्स्ट वन इज करा चुका। Next one possibility of conflicts. अब ये बड़े काम की बात है बेटा। देखो कंफ्लिक्ट क्या होता है? लड़ाई झगड़ा। लड़ाई झगड़ा हो सकता है पार्टनर्स में? नहीं। एक PARTNERSHIP में तीन तीस पार्टनर है, तीस तो लीगल दायरा है, पचास तक तो हो ही सकते हैं, थर्टी पार्टनर्स है, ठीक है। कोई डिसीजन लेना है, ठीक है, आप एक प्लेटफॉर्म पर आ गए, ठीक है, एक जगह पर बैठ गए, मिल, मीटिंग चल रही है। बाबू एक बात समझ लो, दो ना सगे भाइयों की सोच सिमिलर नहीं होती, ना ही दो जुड़वा भाइयों की होती सिमिलर, ठीक है ना। हर पर्सन का चीजों को देखने का परसेप्शन अपना ही है, हर, है ना। और बेटा differences of opinion always lead to the conflict. यार हमारी अपने पेरेंट्स से ही हो जाती है, हमें लगता है हम ही सही बोलते हैं, उनको लगता है वही सही बोलते हैं। Differences of opinion always lead to the conflict. अब जनरेशन गैप कह लो या कुछ भी कह लो, हर इंसान की सोच अलग ही है। हम ना, हमारे साथ चक्कर पता है क्या, हम ना दूसरों के पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं देखते चीजों को, हम सिर्फ अपने पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं। इसी वजह से हम कभी दूसरे की बात को समझ नहीं पाते हैं और वही लड़ाई झगड़े का कारण है। समझ में आया क्या है possibility of conflict? Differences of opinion हमेशा लड़ाई झगड़े का कारण ही बनेगी, ठीक है ना। अब वही बात बोल रहा हूं, तीस जने एक प्लेटफॉर्म पे बैठे हैं, दस ने कह दिया करो इन्वेस्ट, बीस ने कह दिया हम नहीं करते इन्वेस्ट, बेकार लग रहा है हमें प्रोजेक्ट, दस कह रहे नहीं बहुत अच्छा है प्रोजेक्ट, वो कह रहे नहीं बेकार है, कहते तू प्रूव कर दो, कहता ले, दूसरा कहता ले मैं भी प्रूव कर रहा हूं, लड़ते रहो बैठकर। समझ आई बात? Next one is lack of business continuity, हम पढ़ चुके हैं। एक सिंगल पार्टनर की डेथ से फर्म खत्म होगी कि नहीं होगी, बस ये बता दो दोबारा। खत्म होगी, हंड्रेड परसेंट खत्म होगी। रिमेनिंग पार्टनर में continue the existing business by forming a new PARTNERSHIP DEED। और नई PARTNERSHIP DEED बनी है, इसका सिंपल सिंपल सा मतलब है नई PARTNERSHIP फर्म बनी है, ठीक है। आगे Lack of public confidence. बेटा पब्लिक आपके ऊपर ट्रस्ट नहीं करती और कभी करेगी नहीं। क्यों नहीं करती सुनो, मान लो मेरी, नमन की और शिवम की एक PARTNERSHIP फर्म है, ठीक है। अब एबीसी छोड़ देते हैं, थोड़ा और इंटरैक्शन बढ़ाते हैं, ठीक है। मेरी, नमन की, शिवम की एक PARTNERSHIP फर्म है, ठीक है, और बाबू फर्म चल रही है लॉसेस में, ठीक है, और हम पहुंच गए शिवांग के पास। शिवांग, शिवांग आप हमें 20 करोड़ का लोन दे दो, हमारी फर्म हर साल 100 करोड़ कमा रही है और 6 महीने में तेरे पैसे उतार देंगे हम। बाबू शिवांग ट्रस्ट करेगा? नहीं करेगा, बोल तो कुछ भी सकते हैं। शिवांग को Accounts दिखाए क्या हमने, या मैंने कहीं Accounts पब्लिश करे मैं क्या जो शिवांग कॉन्फिडेंस दिखाए हमारे को लोन देने में? नहीं करे वे। देगा लोन? नहीं देगा। बेटा पब्लिक ट्रस्ट नहीं करती PARTNERSHIP फर्म के, क्योंकि कहीं Accounts नहीं है, ठीक है। यही कंपनी होती तो कंपनी ने 100 करोड़ के प्रॉफिट कमाई और 20 करोड़ का किसी लोन मांग रहे हैं, उन्होंने कहा 20 करोड़ का लोन दे रहे हैं, हम 100 करोड़ कमा रहे हैं। उसने 2 मिनट जाना है वेबसाइट पे, अच्छा 100 करोड़ रियलिटी में कमा रखे हैं, फिर कोई दिक्कत नहीं, दे दो 20 करोड़ का लोन। समझ आई? PARTNERSHIP फर्म पे क्यों ट्रस्ट नहीं होता और कंपनी पे ज्यादा ट्रस्ट क्यों बनता है लोगों का? मेन मुद्दा ही क्या है? Accounts का। इतना क्लियर हूं मैं इस बात पे? और एक बात ध्यान रख लेना बेटा, चलो एक पर्सनैलिटी डेवलपमेंट की बात बता देता हूं आपको ये टॉपिक रोककर। जब भी आप किसी से बात करते हो ना, या आपको किसी को ट्रस्ट दिलाना हो किसी बात पे, हमेशा अपने हाथ दिखाओ। मेरे को देखते हो मैं पढ़ाते हुए हाथ दिखाता हूं अपने, ऐसे जरूर दिखाता हूं। हाथ दिखाने से ना, देखो आप नोटिस नहीं करते हो इसको, लेकिन आपका सबकॉन्शियस माइंड इन चीजों को बहुत नोटिस करता है। मूवी में देखा कभी किसी की कनपट्टी पे गन रख दे तो ऐसे करता है, वो ट्रस्ट दिला रहा है मेरे को कुछ नहीं है सच में, ठीक है। ये चीजें ट्रस्ट देती है सामने वाले को, कॉन्फिडेंस देती है। ओके बात, चलो ये तो ऐसी बताई मैंने बात, आगे बढ़ते हैं, ठीक है, बढ़े आगे। चलो अब क्या टॉपिक स्टार्ट हो रहा है? TYPES OF PARTNERSHIP, partners, पहले TYPES OF PARTNER, active partner, sleeping और dormant partner, secret partner, nominal partner, PARTNERSHIP estoppel and PARTNERSHIP है होल्डिंग आउट। लो एक काम करेंगे, हम इसको पैराग्राफ फॉर्म में बिल्कुल नहीं पढ़ेंगे, हम इसको पढ़ेंगे टेबुलर फॉर्म में, जो टेबल बनी हुई है एनसीईआरटी में, ठीक है, ठीक है। टेबल में आप बस एक काम कंफर्म करके बता दो, क्या सबकी लायबिलिटी अनलिमिटेड है? क्या सबकी लायबिलिटी अनलिमिटेड है? 100% है। है? कोई भी पार्टनर है, सबकी लायबिलिटी अनलिमिटेड है, ठीक है। एनसीईआरटी की गलती भी बता दूंगा आज आपको, घबराना ना।
एक्टिव पार्टनर और स्लीपिंग पार्टनर में पहले डिफरेंस समझेंगे, ठीक है। एक्टिव पार्टनर और स्लीपिंग पार्टनर देखो दोनों कैपिटल लगाते हैं, पैसे पैसे दोनों लगाते हैं, दोनों प्रॉफिट एंड लॉसेस शेयर करते हैं, बस डिफरेंस सिर्फ मैनेजमेंट का है। Active partner actively participate in the management but sleeping partner can't. समझो क्या मतलब है बेटा, एक्टिव पार्टनर का मतलब ही क्या है, देखो सुनो मैं बताता हूं। मैंने पुंज और शिवम ने PARTNERSHIP करी, ठीक है, हम मान लो एक स्कूल बना रहे हैं मिलकर, ठीक है, हम मान लो हम तीनों ने पांच पांच करोड़ रुपए लगाए, देखो रातों रात करोड़पति बना दिए शिवम मैंने तुझे, ठीक है, हम तीनों ने मिलकर पांच पांच करोड़ लगाए, ठीक है, और स्कूल बनाना शुरू कर दिया, लैंड खरीदी, स्कूल बनाना शुरू हो गया। और बेटा मान लो हम अंडर एस्टिमेट कर गए थे कॉस्ट को, पचास पांच करोड़ रुपए कम पड़ रहे हैं आप, और स्कूल बीच में पेंडिंग पड़ा है, ठीक है, तो हम गए मानस के पास, मानस पांच करोड़ कंट्रीब्यूट कर दो। मानस ने कहा कर तो दूंगा मैं पांच करोड़ कंट्रीब्यूट, कोई टेंशन नहीं है, पर चक्कर है मेरी अच्छी खासी दुकान चलती है, मैं कहां आऊंगा स्कूल। मैंने कहा चल तू एक काम कर, तू अपनी दुकान पर बैठी और तू टेंशन ना ले, तेरे को घर बैठे बैठे हम प्रॉफिट और लॉस का हिस्सा देते रहेंगे। पांच करोड़ इससे ने भी डाल दिया। बेटा बीस करोड़ हो गए, फर्म स्टार्ट हो गई, कल को कोई भी प्रॉफिट कमाते हैं चारों में बटेगा, जो भी पीएसआर एग्रीड होगी। लेकिन आप एक बात देखो, क्या मानस जजमेंट ले रहा है? वो जजमेंट नहीं ले रहा, वो तो अपनी दुकान पे बैठा हुआ, अच्छी खासी दुकान चल रही है। जजमेंट कौन ले रहा है? हम तीन लोग ले रहे हैं, मैं, नमन और शिवम। बेटा हम तीन लोग एक्टिव पार्टनर है, directly actively participating into the management. और मानस क्या स्लीपिंग या डॉर्मेंट पार्टनर, मैनेजमेंट में पार्टिसिपेट नहीं कर रहा। आपको पता है शहर के बहुत सारे स्कूल हैं ऐसे, मैं नाम ना निकलवाना किसी का मुंह पे कैमरे के सामने, ठीक है, बहुत सारे स्कूल में ऐसे बहुत सारे बंदों को जानता हूं जो स्लीपिंग पार्टनर है, किसी स्कूल्स में, किसी कॉलेज में, बहुत सारे बंदों को जानता हूं, ठीक है जी, समझ आई बात। Third one is secret partner, लिखा हुआ है। अब ये क्या होता है सीक्रेट पार्टनर? अब देखो बेटा ये हर जगह पार्टिसिपेट करता है, हर जगह, पैसे में भी पैसा भी लगाएगा, प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो भी, मैनेजमेंट में भी पार्टिसिपेट करेगा, बट सीक्रेटली, और लाइबिलिटीज के लिमिटेड है। बेटा ये ना पार्टिसिपेट तो करता है बट सीक्रेटली, पब्लिक को ना पता लगे कि मैं आपका पार्टनर हूं। मान लो बेटा हम चारों ने मिलकर कोई प्रॉपर्टी खरीदनी अगेन, ठीक है, मानस ने कहा यार ये ना पता लगे दुनिया को कि मैं इस प्रॉपर्टी में आपका पार्टनर हूं, आप तीनों अपने नाम ही करा लो रजिस्ट्री, पांच करोड़ मैं दूंगा, लेकिन हम तीनों ने मिलकर अपने नाम रजिस्ट्री करा दी। बेटा सब कुछ उसका है, ठीक है, लेकिन वो एक्टिवली या दुनिया के सामने नहीं आ रहा कभी भी। जजमेंट तो ले रहा है हमारे साथ बैठ के उस चीज के रिगार्डिंग, लेकिन दुनिया के सामने कभी नहीं आता, समझा? पार्टिसिपेट करते हैं बट सीक्रेटली।
ठीक है, अब समझो, अब यहां पर एनसीईआरटी के गलती निकालने का टाइम आ गया। बाबू एनसीईआरटी ने पार्टनर कितने तरीके के बनाए? छह, तीन तो ठीक बनाए। बेटा नॉमिनल पार्टनर ही फर्दर दो तरीके का होता है, PARTNERSHIP एस्टोपल और होल्डिंग आउट कोई अलग अलग कहानियां नहीं है, वो नॉमिनल पार्टनर से ही निकलती है। नॉमिनल पार्टनर दो तरीके का होता है, एक का नाम है PARTNERSHIP by estoppel and PARTNERSHIP by holding out, by holding out. लो समझो बाबू समझो। हाँ जी, नॉमिनल पार्टनर क्या होत-, कौन होता है बेटा? One who lends his name और goodwill to the PARTNERSHIP firm. आप देखोगे ना बेटा, नॉमिनल पार्टनर ना पैसे लगाता, देखो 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 देखो, no capital contribution, no sharing in the PSR and not actively participating into the management, not particip-, no participation in the management. सिर्फ क्या है, उसकी लायबिलिटी अनलिमिटेड है। अरे ऐसे कैसे हो सकता है, इंसान ने पैसे नहीं लगाए, प्रॉफिट लॉस भी नहीं शेयर कर रहा, मैनेजमेंट में भी पार्टिसिपेट नहीं कर रहा, लायबिलिटी अनलिमिटेड, ये कैसे हो सकता है? हो सकता है बेटा। नॉमिनल पार्टनर कौन होता है? One who lends his name to the PARTNERSHIP firm, one who lends its goodwill to the PARTNERSHIP firm, जिसने अपना नाम दिया PARTNERSHIP फर्म को, जिसने गुडविल दिया, पैसा नहीं दिया, नाम दिया। समझो जरा एक बात बेटा, ए बी सी तीन पार्टनर हैं एक PARTNERSHIP फर्म के, उनको लोन की जरूरत थी, पहुंच गए तीनों बैंक मैनेजर के कैबिन में। बैंक मैनेजर ने कहा ना ना आपके फाइनेंशियल्स अच्छे नहीं है, हम आपको जानते नहीं, हम नहीं करते ऐसे लोन, मना कर दिया। वो जानते थे कि डी को बहुत अच्छे से जानता है बैंक मैनेजर और डी उनका दोस्त था, वो डी को लेकर गए, डी चलो लोन करा कर दो। डी गया वहां पर और बैंक मैनेजर के सामने तैड़ में बोल दिया, मैं इनकी फर्म का पार्टनर हूँ, लोन क्यों नहीं कर रहे आप? अपना नाम दे दिया फर्म को, लोन हो गया कल को, और भाग गए एबीसी। सबसे पहले किसकी गर्दन पकड़ी जाएगी? डी क्या? ये PARTNERSHIP एस्टोपल है। होल्डिंग आउट में थोड़ा सा डिफरेंस है, समझना। एबीसी लोन लेने गए, मैं होल्डिंग आउट बोल रहा हूं, एबीसी लोन लेने गए, बैंक मैनेजर ने मना कर दिया, डी को अच्छे से जानता था, डी को उठा कर ले गए। इस बार डी ने कुछ नहीं बोला, ए बोल पड़ा, डी हमारी PARTNERSHIP फर्म का पार्टनर है, और डी चुपचाप बैठा रहा। बैंक मैनेजर के दिमाग में इंप्रेशन क्या जाएगा, पार्टनर है या नहीं? यार बताओ। एबीसी ने तीनों ने, ए ने बोल दिया कि डी हमारी PARTNERSHIP फर्म का पार्टनर है, और डी रिएक्ट ही नहीं कर रहा, सोचो बैठा रहा। तो बैंक मैनेजर के दिमाग में इंप्रेशन क्या जाएगा, है कि नहीं है? Sometimes silence is deemed to be acceptance. कई बार चुप रहना हाँ के बराबर होता है, पर शिवांग ये बात अपनी गर्लफ्रेंड के सामने मत लगाइयो। तूने प्रपोज करा, वो चुप बैठे रहे, ये मत सोचो हाँ बस अब तो हो गया, ठीक है ना। Sometimes silence is deemed to be acceptance. कहां पर हाँ होता है चुप रहने का मतलब? मर्डर वाले केसेस में हाँ होता है।
अगर बेटा जज पूछ ले आपने करा है मर्डर और क्लाइंट चुप है, मतलब तो गया भाई वो, इसका मतलब उसी ने किया, वहां तो ना ही बोलना पड़ता है कोरा। Silence is deemed to be acceptance. समझ आई बात? तो बेटा इंप्रेशन क्या गया कि हाँ डी पार्टनर होगा तभी नहीं बोल रहा कुछ, उसने लोन कर दिया, कल को एबीसी भाग गए, डी फिर गया। ये है PARTNERSHIP बाय होल्डिंग आउट। समझ आई बात? नहीं बोल सकते, मैं बोलने नहीं दूंगा कभी जिंदगी में आपको ये कंसेप्ट। ओके बात बढ़े आगे। अब टॉपिक क्या स्टार्ट हो रहा है? TYPES OF PARTNERSHIP. TYPES OF PARTNERSHIP. चलो बस ये लास्ट टॉपिक है, इसके बाद PARTNERSHIP DEED होगा और उसके बाद रजिस्ट्रेशन होगा, है ना? यही है ना यार, बोल दो यार, खुश होके बोल दो, रो क्यों रहे हो, जिंदगी में रोना ही लिखा है, ठीक है ना? हाँ जी चलो बढ़ते हैं फिर आगे। बाबू TYPES OF PARTNERSHIP अब दो बेसिस पे क्लासिफाई किया गया, classification on the basis of duration and classification on the basis of liability. सबसे पहले ड्यूरेशन की बात बाबू, दो तरीके की PARTNERSHIP है, PARTNERSHIP एट विल, अभी मैंने थोड़ी देर पहले इसकी बात करी थी, और दूसरी पर्टिकुलर PARTNERSHIP. अब ये बहुत काम की बात है, आपने आराम से समझना है, ठीक है। सबसे पहली बात क्या है? PARTNERSHIP एट विल। यहां पर विल का मतलब वसीयत नहीं है, यहां विल का मतलब मर्जी है, ठीक है। PARTNERSHIP एट विल मतलब मर्जी तक चलेगी। ए बी सी ने PARTNERSHIP करी, मर्जी तक चल रही है, चलने को पचास साल चले, चलने को दो दिन भी ना चले, दो दिन के बाद अगर खत्म करनी हो तो कैसे खत्म करे? तो बेटा एक पार्टनर जो एग्जिट करना चाहता है, जो कंटिन्यू नहीं करना चाहता, वो क्या करेगा? दोनों पार्टनर को एक लीगल नोटिस भिजवाएगा कि मैं कंटिन्यू नहीं करना चाहता, एक एक नोटिस पहुंचेगा, खत्म। इतना आसान खत्म करना, ठीक है। और दूसरी कैसी होती है? पर्टिकुलर PARTNERSHIP. पर्टिकुलर PARTNERSHIP बेटा या तो किसी पर्टिकुलर प्रोजेक्ट के लिए होती है या किसी पर्टिकुलर टाइम पीरियड के लिए होती है। जैसे ही प्रोजेक्ट बनकर तैयार या वो टाइम पीरियड लैप्स हो जाता है, it may comes to an end automatically, no legal notice is required in that cases. मतलब लिखा गया PARTNERSHIP हमें ए बी सी की पार्टनर पांच साल के लिए है, जैसे ही पांच साल लैप्स होंगे खत्म, कोई नोटिस नहीं देना, कोई कुछ नहीं करना, लैप्स हो गई, जैसे ही पांच साल लैप्स होंगे खत्म हो जाएगी। या बेटा किसी पर्टिकुलर प्रोजेक्ट के लिए, लेट्स सपोज की बात करते हैं बेटा, एक फर्म है एबीसी की और एक फर्म है एक्सवाईजेड की, ठीक है, और दोनों हाईवेज कंस्ट्रक्ट करते हैं, ठीक है। गवर्नमेंट का एक प्रोजेक्ट दोनों ने मिलकर ले लिया, दोनों PARTNERSHIP फर्म ने, एबीसी ने और एक्सवाईजेड ने मिलकर ले लिया एक प्रोजेक्ट। इन्होंने कह दिया बस इस पर्टिकुलर हाईवे के लिए, लेट्स सपोज की दिल्ली आगरा एक्सप्रेसवे, कि इस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट के लिए हम अपनी PARTNERSHIP फर्म को बना रहे हैं, बना लिया। जैसे ही बेटा वो हाईवे बनकर तैयार हो जाएगा, इनकी PARTNERSHIP ऑटोमेटिकली खत्म, कुछ भी नहीं करना आपको। समझ आई बात? पर्टिकुलर PARTNERSHIP या पर्टिकुलर प्रोजेक्ट के लिए होती है या पर्टिकुलर टाइम पीरियड के लिए होती है।
दोनों बातें क्लियर हुई। अब बेटा on the basis of liability, अब ये बड़े काम की बात है, एक है जनरल PARTNERSHIP और एक है लिमिटेड PARTNERSHIP। लो दूसरी गलती एनसीईआरटी की। बेटा what is not limited PARTNERSHIP, what is LLP, limited liability PARTNERSHIP। इसको हम बोलते हैं एलएलपी। आज की तारीख में बड़ा इमर्जिंग कंसेप्ट है, किसी जगह लिखा देखा है एलएलपी? कमाल हो वैसे तो। मैग्नेट है, मैग्नेट मॉल, ठीक है। इससे पहले मतलब जो सोनी रियल्टर्स ने मॉल खरीदा था, आ, वो बिका, रीसेल हुआ, जो पेंडिंग पड़ा है आज भी ढंग से पूरा नहीं हुआ, उसके बिल्कुल सामने उसका ऑफिस है जिस कंपनी ने खरीदा हुआ है। आज नाम पढ़ना उसका, श्रीजी डेवलप टेक एलएलपी। पढ़ लेना, चलो कभी आना जाना वहां से होगा, जल्दी होगा। श्रीजी डेवलप टेक एलएलपी, ठीक है, कहोगे तो फोटो खींच के भेज दूंगा आज ग्रुप में, ठीक है जी। अब फर्क समझ लो जनरल PARTNERSHIP और एलएलपी का। बाबू अभी तक हमने जितने फीचर एडवांटेज डिसएडवांटेज पढ़े सब जनरल PARTNERSHIP थी। देखो क्या होती है जनरल PARTNERSHIP, जिसका रजिस्ट्रेशन कराना कंपलसरी नहीं होता, जिसमें एक पार्टनर अपने एक्ट से सारी फर्म को बाइंड करता है, जो एक पार्टनर की डेथ से खत्म हो जाती है, ये सब जनरल PARTNERSHIP है। लिमिटेड लायबिलिटी PARTNERSHIP थोड़ी अलग है, थोड़ा कंसेप्ट ही अलग है। ये क्या कहते हैं, देखो जनरली PARTNERSHIP में लायबिलिटी कैसी होती है यार, बोलो कैसी होती है PARTNERSHIP में? अनलिमिटेड होती है। ये क्या कंसेप्ट है, limited liability PARTNERSHIP, limited liability. बाबू ये क्या कहता है सुनो, एलएलपी कहती है एटलीस्ट एक पार्टनर ऐसा बना लो जो अनलिमिटेड लायबिलिटी बियर करे, बाकी सबकी लायबिलिटी हम लिमिटेड छोड़ सकते हैं। एटलीस्ट वन, कम से कम एक, कम से कम एक लिखा कानून ने तो लोग तो कहेंगे बस एक ही बनाना, एक ही अनलिमिटेड रख दो, बाकी सबके लिमिटेड रख दो, यानी कि इसकी पर्सनल एसेट बिक सकती है, बाकी किसी की पर्सनल एसेट पे आंच नहीं आएगी। समझ आई पहले इतनी बात? अब सुनो, ऐसी PARTNERSHIP फर्म के थोड़े फीचर अलग है। क्या अलग है बेटा? ऐसी फर्म का, ऐसी, अ, PARTNERSHIP फर्म का रजिस्ट्रेशन कंपलसरी है, वहां पर ऑप्शनल था ना, यहां पर कंपलसरी है। यहां एक पार्टनर अपनी, वहां पर जनरल PARTNERSHIP में क्या होता था, एक पार्टनर अपने एक्ट से सारी फर्म को बाइंड करता था, यहां सिर्फ अनलिमिटेड लायबिलिटी वाला पूरी फर्म को बाइंड करेगा। अगर किसी की लिमिटेड लायबिलिटी थी उसने साइन कर दिया किसी प्रोजेक्ट में, वो उसके अकेले के ऊपर लगता है, वो PARTNERSHIP फर्म पे नहीं लगता। अगर अनलिमिटेड वाले ने कहीं साइन कर दिया तो पूरी PARTNERSHIP फर्म पे लगेगा, लिमिटेड वाला कहीं भी साइन करता रहे वो कहीं नहीं लगता, ठीक है। दूसरी बात, अगर किसी लिमिटेड वाले की डेथ होगी तो खत्म नहीं होगी फर्म, अगर अनलिमिटेड वाले की डेथ होगी तो हाथों हाथ ऑन द स्पॉट फर्म खत्म।
समझ आई? थोड़ी सी डिफरेंट है, ठीक है। ये अभी डिटेल्ड नहीं पढ़ाया जाता आपको, मैं तो चाहता हूं इसको बहुत डिटेल्ड पढ़ाना।